मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में फाइलेरिया बीमारी के उन्मूलन के लिए सामूहिक दवा का सेवन आईडिये का विशेश अभियान आगामी दस फरवरी से चलाया जाएगा महीं प्रस्तावित कारिक्रम के संभध में जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्टर गौरव खरे ने जानकारी देते हुए बताया है कि फाइलेरिया बीमारी के उन्मूलन के लिए विशेश अभियान दस फरवरी से तेस फरवरी तक चलाया जाएगा जिसमें पहले तीन दिन बू जूनियर मलेरिया इंस्पेक्टर दिनेश कुमार पटेरिया ने बताया है कि फाइलेरिया से बचाओ के लिए ये अभियान दस फरवरी से पच्चेस फरवरी तक चलाया जाएगा और इस कारिक्रम के प्रचार प्रसार के लिए जागरुकता रथ पर L.E.T. के माध्यम से ल लानी है कि ये पाइलेरिया कि बीमारी वो लाइलाच और बीमारी है और इसको अपने कुल दजरेंदाज बिल्कुल नहीं करना है इसमें पहले तीन दिवस जो है अपना बूत रहेगा जहां पर हम बूत पनाएंगी जहां पर ज्यादा लोग इकटे हो सकते वहां पर बूत दवाई का बितरन किया जाएगा और सामने सामने दवाई खिलाई जाएगी और अगले छे दिन जो है वो घर से घर गर जाके हमारे कारे करता जो है वो दवाई खिलाएगी और लास्ट के तीन दिन जो है उसमें मौपक के लिए रखना जाएगा जूट जाएगा उनके टोई तब सबस्क्राइब दियद ऊत्पूर करें बलोग उपारे लिएपश्फ में लॉग दोछ", फ्में यहां पर पोजेटिब केस्क हाने की करण तो इसका जागा है, थिछ जगया पर हलिए प्लीकम में अभमक्ष में 2वाश एबाया जाए की यह जोटो गोली एकार झूबशल एबां आई वरमेक देशी गोली जना फ़ाल प Mickey फाल ले किताणू को मारती है तो उंप मन को दोवाल तक बच्छों को यह दबान है थो थे पाँ वह जब पाँ पाल तक दोच्छों को यह दवार नहीं और जस्व पाँ-वाल तक दवाल तक प्लाई आने है